Internet and communication. The Internet. Objectives.
इस हिस्से में आप सीखेंगे कि आईएसपी क्या है, वेब ब्राउज़र कैसे ओपन और कैसे क्लोज़ किया जाता है और इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है। इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 में कौन कौन से फीचर्स और उनके क्या क्या काम हैं, एक से ज़्यादा वेब पेजेस कैसे ओपन किए जाते हैं और ब्राउज़र की सेटिंग्स और हेल्प फाइल कैसे यूज़ की जाती हैं।
Internet terminologies. इस लेसन में हम सबसे पहले internet में इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम WWW को समझते हैं।
जैसा कि हमने पिछले लेसन में आपको बताया था कि शुरू में internet का इस्तेमाल एकेडमिक्स और रिसर्च कम्युनिटीज़ तक महदूद था।
लेकिन 1991 में टिम बर्नर्स ली और यूरोपियन लैब के मेंबर्स ने नया सिस्टम तजवीज़ किया जिसको WWW यानी वर्ल्ड वाइड वेब का नाम दिया गया।
वेब के मायनी जाल के हैं, यानी ये इंफॉर्मेशन का एक जाल है जो पूरी दुनिया पर फैला हुआ है।
वर्ल्ड वाइड वेब दरअसल डॉक्यूमेंट्स का ऑनलाइन मजमुआ है जो दुनिया भर के computers जिनको सर्वर्स कहते हैं में स्टोर हैं। ये सर्वर्स internet के ज़रिए कनेक्टेड होते हैं।
जब हम internet से कनेक्टेड होते हैं तो हम वर्ल्ड वाइड वेब से घर बैठे हर किस्म की इंफॉर्मेशन को हासिल कर सकते हैं।
वर्ल्ड वाइड वेब से इंफॉर्मेशन को हासिल करने के लिए वेब ब्राउज़र को इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम आगे के सेक्शन में डिस्कस करेंगे।
बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि internet और वर्ल्ड वाइड वेब एक ही टर्म है, लेकिन ऐसा नहीं है। Internet और WWW यानी वर्ल्ड वाइड वेब दोनों मुख्तलिफ टर्म्स हैं।
वर्ल्ड वाइड वेब internet के ज़रिए इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने का तरीका कार है, जबकि internet और बहुत से मकासद के लिए इस्तेमाल होता है, जिसमें इंस्टेंट मैसेजिंग और ईमेल वगैरह शामिल हैं।
Web page, website, web server. जब हम internet को इस्तेमाल करते हैं तो इसमें वेब पेज, वेबसाइट और वेब सर्वर की टर्म्स को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा आइए इनको डिफाइन करते हैं।
सबसे पहले हम वेबसाइट को समझते हैं। वेबसाइट दरअसल मालूमात का ज़रिया है। ये किसी भी टॉपिक के बारे में बहुत ज़्यादा मालूमात फराहम करता है।
हर वेबसाइट को कोई इंडिविजुअल, कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट वगैरह मेंटेन करते हैं, यानी इसमें लेटेस्ट इंफॉर्मेशन ऐड करते रहते हैं।
मसलन वर्चुअल यूनिवर्सिटी की अपनी वेबसाइट है, जिसमें वर्चुअल यूनिवर्सिटी के बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिलती हैं। अगर इसमें कोई तब्दीली करनी हो तो वर्चुअल यूनिवर्सिटी के नुमाइंदे इसको मेंटेन करते हैं।
जिस तरह एक किताब बहुत से सफ़ात का मजमुआ होती है, बिल्कुल उसी तरह एक वेबसाइट में एक से ज़्यादा वेब पेजेस होते हैं।
वेब पेज एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें साउंड्स, इमेजेस, टेक्स्ट और वीडियोस वगैरह शामिल होती हैं।
जिस तरह किसी किताब को बुक शॉप से हासिल करते हैं, इसी तरह किसी वेबसाइट को अपने कंप्यूटर में देखने के लिए एक दूसरे कंप्यूटर से रिक्वेस्ट करना पड़ती है। इस कंप्यूटर को वेब सर्वर कहते हैं।
ये ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो internet से हर वक्त कनेक्टेड होते हैं। हर वेबसाइट का अपना सर्वर होता है जो इस वेबसाइट को हैंडल करता है।
वेब सर्वर में एक ख़ास सॉफ्टवेयर होता है जिससे मुख्तलिफ वेबसाइट्स को वेब सर्वर में स्टोर किया जाता है।
मसलन ये एक वेब पेज है। जब एक से ज़्यादा वेब पेजेस को इकट्ठा किया गया तो इसे वेबसाइट का नाम दिया गया है।
Internet service provider ISP। इस सेक्शन में हम आपको बहुत अहम टर्म ISP के बारे में बताते हैं। ISP internet service provider का मुखफ़्फ़ है। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, ISP internet फराहम करने वाली कंपनी है।
आईएसपी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को कहा जाता है जो सारफीन से कुछ फीस लेकर internet कनेक्शन की सहूलत फराहम करते हैं।
ये हर वक्त internet से कनेक्टेड रहते हैं। जो भी internet से कनेक्ट होना चाहे वो अपने लोकल internet सर्विस प्रोवाइडर के ज़रिए कनेक्ट हो जाता है और इस तरह पूरा internet उसकी एक्सेस में आ जाता है।
जब आप अपने कंप्यूटर से internet को कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आईएसपी आपको user name, password, access number फराहम करती हैं, जिसकी मदद से आप कंप्यूटर से internet को कनेक्ट कर सकते हैं।
हमने internet में इस्तेमाल होने वाली बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में तो जान लिया, लेकिन इसको सीखने और काम शुरू करने से पहले हम internet को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करना सीखते हैं। इसके लिए पहले हमें मालूम होना चाहिए कि internet को कनेक्ट करने के लिए कौन से हार्डवेयर्स और सॉफ्टवेयर्स की ज़रूरत होती है।
Internet को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले एक अच्छे स्पीड के कंप्यूटर की ज़रूरत होती है। इस कंप्यूटर के अंदर मॉडेम भी इंस्टॉल होना चाहिए, जिसकी मदद से आप Internet को कनेक्ट कर सकते हैं। एक बात आपको बताते चलें कि आजकल Internet कनेक्ट करने के लिए टेलीफोन लाइन और मोडेम के अलावा नित नए तरीके इस्तेमाल होते हैं। आइए उनके बारे में जान लें। ISDN integrated service digital network एक डिजिटल फ़ोन लाइन है, जिससे आईएसपी और इसके कंप्यूटर के दरमियान डेटा ट्रांसफ़र करने की स्पीड मोडेम से ज़्यादा है। आप घरों में जिस केबल को टेलीविज़न के साथ अटैच करते हैं, उसी केबल से आप Internet को भी कनेक्ट कर सकते हैं और इसमें आपको टेलीफोन लाइन की ज़रूरत नहीं होती। आप डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट से भी Internet को कनेक्ट कर सकते हैं।
आजकल Internet कनेक्ट करने के लिए डीएसएल कनेक्शन यानी डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन कनेक्शन भी इस्तेमाल हो रहा है।
ये एक बहुत हाई स्पीड कनेक्शन है जिसमें आम टेलीफोन लाइंस ही इस्तेमाल होती हैं, लेकिन इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं।
इसके अलावा मोबाइल कंपनियां भी आपको 3G, 4G internet की सहूलत मुहैया करती हैं, जिसके ज़रिए आप मोबाइल फ़ोन के साथ साथ अपने कंप्यूटर से भी तेज़ रफ्तार Internet से इस्तेफादा कर सकते हैं।
वाईफाई एक और जदीद टेक्नोलॉजी है जिसके तहत आप बग़ैर किसी केबल के Internet से कनेक्ट हो सकते हैं। वाईफाई इस्तेमाल करने के लिए आपको वायरलेस Internet की रेंज में होना चाहिए।
वेब ब्राउज़र।
इस सेक्शन में हम ये सीखेंगे कि वेब ब्राउज़र क्या होता है और ब्राउज़ करने से क्या मुराद है। ब्राउज़ का मतलब है किसी चीज़ को देखना, जैसे किसी मैगज़ीन के सफ़ाहत को पलटना और उसके अंदर देखना, दरअसल ब्राउज़ करना है। इसी तरह जब बाज़ार में मुख्तलिफ़ लोग शॉप्स के बाहर नज़र आने वाली चीज़ों को देख रहे होते हैं तो वो दरअसल ब्राउज़ कर रहे होते हैं। इसके अलावा इस तरह के जितने काम हैं, जैसे लाइब्रेरी कबर्ड में पड़ी कोई किताबों को देखना, टीवी में मुख्तलिफ़ चैनल्स को देखना वगैरह, ये सब दरअसल ब्राउज़ करना है।
बिल्कुल इसी तरह जब हम Internet को इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ वेबसाइट्स को देखते हैं तो इसको भी ब्राउज़ करना कहते हैं।
जिस तरह किसी ऑडियो कैसेट को सुनने के लिए टेप रिकॉर्डर की ज़रूरत होती है या किसी वीडियो फिल्म को देखने के लिए वीसीआर और टीवी की ज़रूरत होती है, इसी तरह किसी वेबसाइट को कंप्यूटर पर देखने के लिए वेब ब्राउज़र की ज़रूरत होती है।
यानी वेब ब्राउज़र एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसकी मदद से हम वर्ल्ड वाइड वेब की इंफॉर्मेशन को अपने कंप्यूटर में देख सकते हैं।
हम यूं भी कह सकते हैं कि वेब ब्राउज़र ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिनकी मदद से हम वेब पेजेस को एक्सप्लोर कर सकते हैं।
वेब ब्राउज़र बहुत से हैं जैसे Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox वगैरह, लेकिन हम इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 को डिस्कस करेंगे।
इन सब ब्राउज़र्स का बुनियादी मकसद वेब पेजेस को कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाना है, लेकिन हर ब्राउज़र मुख्तलिफ फीचर्स फराहम करता है।
मसलन ये इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 का वेब ब्राउज़र है। इसमें इस वक्त आपको एक वेब पेज नज़र आ रहा है जिसमें टेक्स्ट और इमेजेस वगैरह शामिल हैं।
इस वेब पेज के टेक्स्ट डेटा और इमेजेस में लिंक्स बने हुए हैं, जिन पर क्लिक करने से इन लिंक्स से जुड़ा पेज ओपन हो जाएगा।
वेब ब्राउज़र हमें और भी बहुत से फीचर्स प्रोवाइड करता है। मसलन बहुत से ब्राउज़र्स में बुकमार्क या फेवरेट्स का फीचर होता है जिसकी मदद से हम अपने पसंदीदा वेब पेजेस को सेव भी कर सकते हैं।
जब हम ब्राउज़र में मुख्तलिफ वेब पेजेस को विज़िट करते हैं तो इन तमाम विज़िट किए हुए पेजेस का रिकॉर्ड हिस्ट्री लिस्ट में स्टोर हो जाता है।
इनके अलावा और बहुत से फीचर्स हम आगे आने वाले लेसन्स में तफसील से देखेंगे।
इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 टास्क बार से इंटरनेट एक्सप्लोरर के आइकॉन पर क्लिक करके आप इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन कर सकते हैं।
या फिर स्टार्ट मेन्यू पर क्लिक करें, फिर अपना माउस पॉइंटर ऑल प्रोग्राम्स के ऊपर ले जाएं और फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर के आइकॉन को क्लिक करें।
अब हमारे सामने इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 का ब्राउज़र ओपन है। इसके बेसिक कंपोनेंट्स को तफसील से डिस्कस करते हैं।
सबसे ऊपर वाली स्ट्रिप को टाइटल बार कहते हैं।
टाइटल बार के राइट साइड पर मिनिमाइज, रीस्टोर और क्लोज के बटन होते हैं। इन पर क्लिक करके हम ब्राउज़र की विंडो को मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज कर सकते हैं।
टाइटल बार के नीचे बने बॉक्स को एड्रेस बार कहते हैं। इसमें आपको करंटली वेब पेज का यूआरएल नजर आ रहा है।
अगर आप इसको तब्दील करके किसी और वेब पेज को ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप एड्रेस बार में यूआरएल को टाइप भी कर सकते हैं।
एड्रेस बार के साथ ये न्यू टैब है, जिसमें हम एक और वेब पेज को ओपन कर सकते हैं।
एड्रेस बार और न्यू टैब के सामने दाईं तरफ ये तीन आइकॉन्स नज़र आ रहे हैं। पहला आइकॉन होम का है, दूसरा आइकॉन फेवरेट्स का है और तीसरा आइकॉन टूल्स का है। इनकी तफसील हम आगे चलकर देखेंगे।
एड्रेस बार की बाद वाली स्ट्रिप को मेन्यू बार कहते हैं। इसमें वो तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं जिनकी मदद से हम वेब पेजेस को कॉपी, सेव और क्लोज वगैरह कर सकते हैं।
ये फेवरेट्स बार है। इसकी मदद से आप टूल बार से डायरेक्ट वेब पेजेस को ओपन कर सकते हैं। इसके बारे में मज़ीद तफसील हम आगे के लेसन्स में सीखेंगे।
ब्राउज़र में ये पोर्शन ब्राउज़र पैन कहलाता है। बाज़ ब्राउज़र्स में इस पोर्शन को कंटेंट एरिया भी कहते हैं।
इसमें आपको करंट वेब पेज के कंटेंट्स नज़र आते हैं, जिनमें text, images, graphics, colours, links वगैरह शामिल हैं।
वेब एड्रेस।
जैसे किसी जगह जाने के लिए एड्रेस की ज़रूरत होती है, उसी तरह किसी वेबसाइट को खोलने के लिए भी एक एड्रेस की ज़रूरत होती है, जिसे हम वेब एड्रेस या यूआरएल कहते हैं। यूआरएल का मतलब है यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। किसी भी यूआरएल में हम ये बताते हैं कि वेबसाइट किस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में है, यानी कि वेब एड्रेस से मुराद वो एड्रेस है जिसकी मदद से हम वेबसाइट पर जाते हैं या वेबसाइट खोलते हैं। Internet पर हर साइट का एड्रेस मुख्तलिफ होता है।
आमतौर पर यूआरएल के दो हिस्से होते हैं। हम H T T P colon front slash front slash W W W dot V U dot E D U dot P K को डिस्कस करते हैं।
पहला हिस्सा H T T P colon front slash front slash. दूसरा हिस्सा W W W dot V U dot E D U dot P K.
पहला हिस्सा प्रोटोकॉल के बारे में बताता है कि ये वेबसाइट किस प्रोटोकॉल को यूज़ करते हुए ओपन होगी।
आइए अब हम internet में इस्तेमाल होने वाले प्रोटोकॉल को समझते हैं। पहले हम प्रोटोकॉल को डिफाइन करते हैं।
एक कंप्यूटर से जब कोई इंफॉर्मेशन दूसरे कंप्यूटर पर एक्सचेंज होती है तो वो कुछ ख़ास रूल्स के तहत होती है। इन सेट रूल्स को प्रोटोकॉल कहते हैं।
Internet में मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोटोकॉल इस्तेमाल होते हैं, जैसे F T P, T C P, I P, H T T P, H T T P S वगैरह। पहले हम एच टी टी पी को समझते हैं।
एच टी टी पी दरअसल हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का मुखफ़्फ़फ़ है। ये वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र करने का प्रोटोकॉल है।
एच टी टी पी का बुनियादी मकसद इन वेब पेजेस को ब्राउज़र में दिखाना है जिनमें हाइपरलिंक बने होते हैं।
जब हम किसी ब्राउज़र में कोई यूआरएल टाइप करते हैं तो इसके शुरू में एच टी टी पी लिखा जाता है। इसका मतलब ये है कि वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र करो जिनमें हाइपरटेक्स्ट, हाइपर मीडिया लिंक्स वगैरह हों।
एच टी टी पी एस से मुराद हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल सिक्योर है, जिसका बुनियादी मकसद वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र करने के साथ साथ वेबसाइट की ऑथेंटिकेशन भी है, ताकि internet के ज़रिए दो computers के दरमियान एक महफूज कम्युनिकेशन हो।
F T P file transfer protocol का मुखफ़्फ़फ़ है। इस प्रोटोकॉल को इस्तेमाल करके हम फाइल्स को सर्वर से एक्सेस कर सकते हैं।
जिस तरह एच टी टी पी की मदद से वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र किया जाता है, इसी तरह एफ टी पी प्रोटोकॉल की मदद से एफ टी पी सर्वर से फाइल को ट्रांसफ़र किया जाता है।
एफ टी पी सर्वर internet पर ऐसे computers होते हैं जिनमें मुख्तलिफ़ किस्म की फाइल्स को स्टोर किया जाता है।
ये सर्वर्स मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स जैसे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह मेंटेन करते हैं।
एफ टी पी सर्वर्स में कुछ फाइल्स ऐसी भी होती हैं जिनको कॉपी करने के लिए पहले उनका खुफिया कोड बताना होता है।
आप एफ टी पी सर्वर से मुख्तलिफ़ किस्म की फ़ाइल्स को कॉपी कर सकते हैं। मसलन टेक्स्ट फाइल के ज़रिए आप अखबार, मैगज़ीन और डॉक्यूमेंट्स वगैरह कॉपी कर सकते हैं।
दूसरा हिस्सा आईपी एड्रेस या डोमेन नेम होता है। डोमेन क्या होती है? डोमेन दरअसल computers का ग्रुप होता है जिसमें computers एक दूसरे से इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और डोमेन नेम भी आपके नाम जैसा ही किसी साइट का नाम है। जैसे आप लोगों को उनके नाम से बुलाते हैं, ऐसे ही हम साइट को उनके नाम से ओपन करते हैं। आईपी एड्रेस को अगर हम डेली लाइफ में देखें तो ये भी फ़ोन नंबर के जैसा ही एक नंबर है। यानी जैसे एक फ़ोन नंबर किसी दूसरे पर्सन का नहीं हो सकता, ऐसे ही internet पर हर कंप्यूटर का आईपी एड्रेस फ़र्क होता है।
आईपी एड्रेस कुछ इस तरह का होता है 203.215.176.42।
नंबर्स को याद करना मुश्किल होता है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम होस्ट मास्किंग कर लेते हैं।
यहाँ हम होस्ट मास्किंग को अंडरस्टैंड करने के लिए मोबाइल फ़ोन की एग्जांपल लेते हैं। जैसे हम किसी के नंबर के साथ नेम सेट कर देते हैं, जैसे 0123 123 4567 के साथ अली लिख लिया।
अब आपको नंबर याद करने की ज़रूरत नहीं। आप मोबाइल की एड्रेस बुक से अली नेम निकाल कर नंबर डायल कर सकते हैं।
ऐसे ही बजाय इसके कि सारा आईपी एड्रेस याद किया जाए, हम इस आईपी एड्रेस की होस्ट मास्किंग कर लेते हैं और वर्चुअल यूनिवर्सिटी के आईपी एड्रेस की बजाय सिर्फ होस्ट नेम यानी www.vu.edu.pk याद कर लेते हैं, जो कि हमारे लिए याद करने में आसान होता है।
डोमेन नेम में www है, जो कि वर्ल्ड वाइड वेब का मुखफ़्फ़ है। इसके बाद इस वेबसाइट को बनाने वाले के बारे में इंफॉर्मेशन होती है।
जैसे डॉट वी यू यानी ये वेबसाइट वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने डिज़ाइन की है। इसके अलावा डोमेन नेम्स में बीबीसी, सीएनएन और याहू वगैरह होते हैं।
डोमेन नेम में वो हिस्सा जिसमें तीन लेटर्स लिखे होते हैं, वो डोमेन की स्पेसिफिकेशन के बारे में बताते हैं, जैसे डॉट ओ आर जी एक ऑर्गेनाइजेशन को जाहिर करता है, डॉट ई डी यू एक तालीमी इदारे को और डॉट कॉम एक कमर्शियल इदारे को जाहिर करता है।
बाज़ डोमेन नेम्स के आखिर में दो लेटर्स की एब्रीविएशन भी होती है। ये किसी मुल्क का कंट्री कोड होता है, जैसे US for United States, UK for United Kingdom और पीके फॉर पाकिस्तान वगैरह।
इस वक्त आपको स्क्रीन पर कुछ मशहूर वेबसाइट्स के यूआरएल नज़र आ रहे हैं। इनमें प्रोटोकॉल और वेब पेज के डोमेन नेम लेबल्ड हैं।
होम पेज। जब हम वेब ब्राउज़र को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें जो वेब पेज नज़र आता है उसे होम पेज या स्टार्ट पेज कहते हैं।
होम पेज दरअसल किसी भी वेबसाइट का पहला पेज होता है। इसमें इस वेबसाइट को मज़ीद एक्सप्लोर करने के लिंक्स बने होते हैं।
आइए इस सेक्शन में हम होम पेज को देखना या तब्दील करना सीखते हैं। इसके लिए पहले हम ब्राउज़र को स्टार्ट करते हैं, जिसका तरीका हम पहले ही सीख चुके हैं।
आप देख रहे हैं कि हमें गूगल की वेबसाइट नज़र आ रही है, यानी इस ब्राउज़र का होम पेज गूगल को सेट किया गया है।
अब हम इस पेज को तब्दील करके होम पेज www.vu.edu.pk बनाना चाहते हैं। आइए इसका तरीका सीखते हैं।
सबसे पहले हम मेन्यू बार में से टूल्स मेन्यू को ओपन करते हैं। हमारे सामने ये लिस्ट ओपन हो गई है। हम internet ऑप्शंस पर क्लिक करते हैं।
हमें ये डायलॉग बॉक्स नज़र आ रहा है। यहाँ आपको जनरल टैब में होम पेज के नीचे तीन बटन्स नज़र आ रहे हैं, यूज़ करंट, यूज़ डिफ़ॉल्ट और use new tab.
यूज़ करंट के बटन पर क्लिक करने से जो साइट खुली हो और आप देख रहे हो, उस साइट का एड्रेस होम पेज के तौर पर सेट हो जाता है।
यूज़ डिफ़ॉल्ट के बटन से जो डिफ़ॉल्ट पेज हो सेट हो जाता है, यानी वो पेज होम पेज के तौर पर सेट हो जाता है।
और यूज़ न्यू टैब के बटन से होम पेज ब्लैंक पर सेट हो जाता है, यानी कि कोई साइट या web page as home page नहीं रहता।
इसी डायलॉग बॉक्स के होम पेज सेक्शन के एड्रेस बॉक्स में हम VU का URL टाइप करते हैं।
फिर ओके के बटन को क्लिक करते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कोई तब्दीली नहीं हुई है।
अब हम तब्दील किए हुए होम पेज को देखने के लिए पहले हम ब्राउज़र को क्लोज़ करते हैं, फिर उसके बाद दोबारा ब्राउज़र को ओपन करते हैं।
अब आप देख रहे हैं कि ब्राउज़र को दोबारा स्टार्ट करने से हमें गूगल की बजाय VU का वेब पेज नज़र आ रहा है, यानी अब गूगल की बजाय vu.edu.pk होम पेज बन गया है।
लीजिए, हमने होम पेज को तब्दील करने का तरीका सीख लिया है। आप इसी तरीके के मुताबिक जिस पेज को होम पेज बनाना चाहें बना सकते हैं।
न्यू टैब।
बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम एक वेब पेज में काम कर रहे होते हैं और ये चाहते हैं कि इसे क्लोज़ किए बगैर किसी और वेब पेज को ओपन करें, यानी एक वक्त में एक से ज़्यादा पेजेस को ओपन करना चाहते हैं। जी जनाब, ब्राउज़र हमें ये फैसिलिटी भी फराहम करता है। इसके लिए न्यू टैब की ऑप्शन को इस्तेमाल किया जाता है। आइए इसको सीखते हैं।
इस वक्त आपको गूगल की वेबसाइट नज़र आ रही है। इसके साथ साथ हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को भी ब्राउज करना चाहते हैं,
यानी एक वक्त में एक से ज़्यादा वेब पेजेस को ओपन करना चाहते हैं।
ऐसा करने के लिए हम गूगल की टैब के साथ इस छोटे से खाली हिस्से को, जिसे न्यू टैब कहते हैं, क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से एड्रेस बार खाली नज़र आ रहा है, यानी अभी इसमें किसी वेबसाइट का यूआरएल नहीं लिखा गया।
अब हम एड्रेस बार में वर्चुअल यूनिवर्सिटी का यूआरएल टाइप करते हैं और एंटर की को दबाते हैं।
आप देख रहे हैं कि हमने एक वक्त में एक से ज़्यादा वेबसाइट्स को ओपन कर लिया है।
स्टॉप रिफ्रेश बटन।
जब हम ब्राउज़र में मुख्तलिफ वेब पेजेस को देख रहे होते हैं तो बहुत सी ऐसी सिचुएशंस होती हैं जिनमें हम वेब पेजेस को ओपन होने से रोकना चाहते हैं। आइए इसे सीखते हैं। बाज़ औक़ात किसी वेब पेज को ओपन होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। ऐसी सिचुएशन में हम इस वेब पेज को ओपन होने से रोकना या स्टॉप करना चाहते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि हमने गलती से किसी ऐसे लिंक पर क्लिक कर दिया हो जिस पर क्लिक नहीं करना था। ऐसी सिचुएशन में भी हम आगे प्रोसीड नहीं करना चाहते, बल्कि इसी पेज को रोकना या स्टॉप करना चाहते हैं। या फिर जब कोई वेब पेज ओपन हो रहा होता है और इसके कंटेंट्स नज़र आना शुरू होते हैं तो हमें महसूस होता है कि हमें ये इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए।
जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि इंटरनेट एक्सप्लोरर bbc.com के पेज को ओपन कर रहा है। हम इसको ओपन करने से रोकना चाहते हैं।
इसके लिए हम एड्रेस बार में बने क्रॉस के बटन, जिसको स्टॉप बटन कहते हैं, पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि ब्राउज़र वेब पेज को ओपन करने से रुक गया है और वही क्रॉस का निशान अब एक सर्कुलर एरो बन गया है। अब हम इसको रिफ्रेश बटन कहते हैं।
दरअसल ये एक ही बटन किसी भी वेबसाइट को स्टॉप करने और उसे रिफ्रेश करने का काम करता है।
रिफ़्रेश करने से ये मुराद है कि अगर आपने एक वेब पेज को काफ़ी देर पहले ओपन किया है और आप चाहते हैं कि इस पेज में की गई तब्दीलियों को देखें, या अगर एक पेज सही तरह लोड नहीं हुआ और आप उसको रीलोड करना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एड्रेस दोबारा टाइप न करना पड़े, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं।
इसके लिए हम एड्रेस बार में मौजूद इस सर्कुलर एरो, जिसको रिफ्रेश बटन कहते हैं, पर क्लिक करते हैं। तो देखिए, ब्राउज़र ने उस रुके हुए पेज को दोबारा लोड करना शुरू कर दिया है।
जब हम किसी वेब पेज को रिफ़्रेश करते हैं तो जो वेबसाइट ओपन होती है, इसकी रिक्वेस्ट दोबारा सर्वर को भेजी जाती है और वो लेटेस्ट तब्दीलियों के साथ आपको नज़र आती है।
आइए इसको एक और मिसाल से सीखते हैं। इस वक्त आपको एक मेल पेज ओपन दिखाई दे रहा है। इसके इनबॉक्स में चार मैसेजेस पड़े हुए हैं।
हमने इसको काफ़ी देर पहले ओपन किया था। अब हम ये देखना चाहते हैं कि इनके इनबॉक्स में कोई तब्दीली तो नहीं हुई।
इसको देखने के लिए हम एड्रेस बार में बने रिफ्रेश के बटन को क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि इसके इनबॉक्स में अब चार की बजाय आठ मैसेजेस नज़र आ रहे हैं।
इस तरह से आप रिफ़्रेश बटन को इस्तेमाल करके एक वेब पेज को लेटेस्ट तब्दीलियों के साथ देख सकते हैं।
ब्राउजिंग हिस्ट्री।
जब आप ब्राउज़र को ओपन करते हैं और उसमें मुख्तलिफ वेबसाइट्स को विज़िट करते हैं तो उन विजिटेड साइट्स का रिकॉर्ड ब्राउज़र में सेव होता जाता है। ऐसा भी मुमकिन है कि आप उन विजिटेड साइट्स के यूआरएल्स को दोबारा एक्सेस करें। हमारी विज़िट की हुई साइट ब्राउज़र की हिस्ट्री में सेव होती है। हम हिस्ट्री को ओपन करके विजिटेड साइट्स को दोबारा देख सकते हैं। आइए इसको सीखते हैं।
इस वक्त हमारे सामने इंटरनेट एक्सप्लोरर का ब्राउज़र ओपन है। हम एड्रेस बार के दाएं तरफ बने हुए फेवरेट्स के आइकॉन पर, जो कि एक स्टार की तरह है, क्लिक करते हैं।
जैसे ही हम इस आइकॉन पर क्लिक करते हैं, आप देख रहे हैं कि एक विंडो ओपन हो गई है। इसमें तीन टैब्स हैं। हम हिस्ट्री के टैब पर क्लिक करते हैं।
इसमें हमारे पास ये ऑप्शन है, हम चंद गुज़श्ता हफ्तों या आज के दिन में विज़िट की हुई वेबसाइट्स के नामों की लिस्ट देखें।
मिसाल के तौर पर इस वक्त हम टुडे को क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमारे सामने वेबसाइट्स की लिस्ट ओपन हो गई है। ये आज की विजिटेड साइट्स की लिस्ट है।
हिस्ट्री लिस्ट में जब हम किसी वेबसाइट पर क्लिक करते हैं तो इसमें हमने जो वेब पेजेस विजिट किए होते हैं, इन सब के यूआरएल नज़र आते हैं। हम इन वेब पेजेस पर क्लिक करके इनको दोबारा देख सकते हैं।
हिस्ट्री लिस्ट को मज़ीद अरेंज्ड फॉर्म में देखने के लिए हम व्यू बाय डेट के साथ बने एरो बटन पर क्लिक करते हैं।
इस लिस्ट में हम view by date, view by site, view by most visited और view by order visited today की तरतीब से हम वेबसाइट्स के यूआरएल्स को देख सकते हैं।
हम हिस्ट्री लिस्ट में दिनों की तादाद को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आइए इसको सीखते हैं।
इसका तरीका यह है कि पहले हम टूल्स मेन्यू को ओपन करते हैं, फिर इसमें internet ऑप्शंस पर क्लिक करते हैं।
हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। हम इसके ब्राउजिंग हिस्ट्री सेक्शन में सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं।
अब हमारे सामने एक नई विंडो आ गई है। हम इसके दूसरे टैब यानी हिस्ट्री पर क्लिक करते हैं।
यहाँ से Days to keep pages in history के सामने से वैल्यू 5 को सिलेक्ट करते हैं। फिर ओके के बटन पर क्लिक करते हैं।
Deleting history of internet browsing. जब हिस्ट्री लिस्ट में वेबसाइट्स के यूआरएल की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाए तो हम इनमें से गैर ज़रूरी यूआरएल्स को डिलीट भी कर सकते हैं। आइए इसका तरीका सीखते हैं।
इस वक्त हमें ब्राउज़र की राइट साइड में हिस्ट्री लिस्ट नज़र आ रही है। सबसे पहले इसमें हम उस लिंक पर राइट क्लिक करते हैं जिसको हमने डिलीट करना है।
जो सब मेन्यू नज़र आ रहा है इसमें हम डिलीट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब हमें ये डायलॉग बॉक्स नज़र आ रहा है। इसमें हमने एक दफ़ा फिर कंफर्म करना है कि क्या वाकई इसको डिलीट करना चाहते हैं।
हम येस पर क्लिक करते हैं। ये देखें, हमारा मतलूबा यूआरएल अब लिस्ट से डिलीट हो गया है।
हम हिस्ट्री लिस्ट के वेब पेजेस को वन बाय वन डिलीट करने के अलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि हिस्ट्री लिस्ट में से तमाम वेबसाइट्स के यूआरएल को ख़त्म कर दें। आइए इसे सीखते हैं।
इसके लिए पहले हम टूल मेन्यू को ओपन करते हैं और इसमें Internet ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
इसके बाद हम जनरल टैब पर क्लिक करते हैं, फिर इसमें ब्राउजिंग हिस्ट्री सेक्शन में डिलीट पर क्लिक करते हैं।
हमारे सामने एक और विंडो आ गई है जिसमें से हमने सिलेक्ट करना है कि हिस्ट्री में से कौन-कौन सा डाटा डिलीट करना है। फ़िलहाल हम कोई तब्दीली किए बगैर नीचे से डिलीट का बटन प्रेस करते हैं और ब्राउज़र अपनी हिस्ट्री से रिकॉर्ड डिलीट करना शुरू कर देता है।
आप देख रहे हैं कि अब हिस्ट्री की विंडो में हमें कोई यूआरएल नज़र नहीं आ रहा, यानी हिस्ट्री लिस्ट डिलीट हो गई है। यूजिंग हेल्प फीचर। अगर आपको वेब ब्राउज़र के बारे में कुछ जानना हो तो आप एप्लीकेशन की हेल्प को यूज़ कर सकते हैं।
इसे ओपन करने के लिए या तो कीबोर्ड से F1 की की प्रेस करें और या फिर मेन्यू बार से हेल्प पर क्लिक करें और फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर हेल्प पर क्लिक करें।
क्लिक करने से आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो गई है। इसमें सारी इंफॉर्मेशन मौजूद है। ब्राउज़र के बारे में आप जो इंफॉर्मेशन लेना चाहें ले सकते हैं।
सर्च हेल्प के बॉक्स में आपको जिस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए हो लिख कर एंटर करें तो आपको इसके बारे में काफ़ी मालूमात हासिल होंगी।
व्यू सेटिंग्स। इंटरनेट एक्सप्लोरर की स्क्रीन को मुख्तलिफ साइजेस में देखा जा सकता है। इंटरनेट एक्सप्लोरर की विंडो के साइज को आप छोटा, बड़ा, मिनिमाइज या फुल स्क्रीन कर सकते हैं।
आप क्रॉस के साथ वाले बटन रीस्टोर को क्लिक करके स्क्रीन को रीस्टोर डाउन कर सकते हैं और इसी बटन को दोबारा क्लिक करके आप इसे मैक्सिमाइज कर सकते हैं।
ये बटन जिस पर माइनस का निशान बना हुआ है, इस पर क्लिक करके आप अपना पेज मिनिमाइज कर सकते हैं और टास्क बार में मौजूद इस आइकॉन पर क्लिक करके दोबारा रीस्टोर कर सकते हैं।
अगर हम पेज का साइज़ अपनी मर्ज़ी का करना चाहते हैं तो हम पहले इसको रीस्टोर डाउन करते हैं।
अब पेज के निचले कॉर्नर पर माउस पॉइंटर ले जाते हैं और लेफ्ट माउस बटन को दबाकर रखते हुए माउस को ड्रैग करते हैं।
अब अपनी मर्ज़ी के साइज़ पर ले जाकर माउस को छोड़ देते हैं। यूं हम पेज का साइज़ अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं।
Modifying display tool bar. Tool bar पर बार्स को लाया या गायब किया जा सकता है। ऐसा करने के लिए टूल बार पर यहाँ किसी जगह राइट क्लिक करें।
अब जो लिस्ट ओपन हुई है उसमें आप देख सकते हैं कि कुछ बार्स के सामने टिक का निशान लगा हुआ है। इसका मतलब है ये बार्स पहले से ही मेन्यू बार में मौजूद हैं, जबकि जिनके सामने टिक का निशान नहीं, आप उनको टूल बार में ला सकते हैं।
अब इस लिस्ट से जो बार आप टूल बार में रखना चाहते हैं, इसे क्लिक कर दें और पहले से मौजूद किसी बार को गायब करना हो तो इसे एक बार और क्लिक कर दें।
डिस्प्ले सेटिंग्स। अब हम किसी ब्राउज़र के अंदर देखे जाने वाले वेब पेज की जूम सेटिंग और टेक्स्ट साइज़ को तब्दील करना सीखते हैं।
मसलन हम google.com को ओपन करते हैं और इसके सर्च बॉक्स में पाकिस्तान लिखकर एंटर करते हैं। अब हम मेन्यू बार से व्यू पर क्लिक कर रहे हैं।
जो लिस्ट ओपन हुई है उसमें माउस पॉइंटर को जूम के ऊपर लेकर जाते हैं तो देखें इसके आगे मज़ीद ऑप्शंस आ गई हैं।
हम इसमें से पहली ऑप्शन जूम इन पर क्लिक करते हैं। ये देखें, हमारा वेब पेज 25 फीसद मज़ीद बड़ा हो गया है।
ये काम हम कीबोर्ड से कंट्रोल की की और फिर जमा के साइन को दबाने से भी कर सकते हैं। इसी तरह कंट्रोल की की और मनफी के साइन को प्रेस करने से वेब पेज छोटा हो जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं।
इसी तरह हम किसी भी वेबसाइट के ऊपर मौजूद टेक्स्ट के साइज को भी बड़ा या छोटा कर सकते हैं। इसके लिए हम मेन्यू बार से दोबारा व्यू पर क्लिक करते हैं।
यहाँ से टेक्स्ट साइज पर माउस पॉइंटर को लेकर जाते हैं तो हमारे सामने एक नई लिस्ट आ गई है। यहाँ से हम स्मॉलेस्ट से लेकर लार्जेस्ट की ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं, जिससे हमारे टेक्स्ट का साइज छोटा या बड़ा हो जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं।
क्लोजिंग द ब्राउज़र एप्लीकेशन। जब हम ब्राउज़र में अपने काम को ख़त्म कर लेते हैं, यानी मुख्तलिफ वेब पेजेस को विज़िट करना, सर्च करना, न्यूज़पेपर पढ़ना वगैरह, तो फिर हम ब्राउज़र को क्लोज़ कर लेते हैं।
ब्राउज़र एप्लीकेशन को बंद करने के लिए आप माउस की मदद से ऊपर दाएं कोने में क्रॉस के बटन पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड की मदद से Alt plus F4 की की को एक साथ दबाएं। अब आप देख रहे हैं कि आपका ब्राउज़र क्लोज हो गया है।
समरी।
इस लेसन में आपने सीखा कि internet सर्विस प्रोवाइडर्स क्या हैं और इसका क्या काम है। वो प्रोग्राम जिसमें हम वेब डॉक्यूमेंट या वेबसाइट्स देखते हैं उसे internet ब्राउज़र कहते हैं। ब्राउज़र को कैसे यूज़ किया जाता है, यूआरएल क्या होता है और इसके कितने हिस्से होते हैं। Internet एक्सप्लोरर 11 के मुख्तलिफ हिस्से और इसके फ़ीचर्स को डिस्कस किया और ब्राउज़र की हिस्ट्री और व्यू सेटिंग्स के बारे में जाना।